नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना से जुड़ा हुआ latest news, ताज़ा अपडेट एक बार फिर आप सभी किसानों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। बारहवीं किस्त सरकार द्वारा ट्रांसफ़र करने से पहले किसानों के लिए एक बुरी खबर निकल कर आ रही है। तीन हज़ार सात सौ छियासी ऐसे किसान पाए गए हैं जो कि अपात्र हैं। अब इन्हें बारहवीं किस्त का जो लाभ है वह नहीं मिल पाएगा। इन किसानों से वसूली भी की जाएगी। आखिर कितने रुपए की वसूली की जाएगी और ये किसान किस जगह के रहने वाले थे, ये सभी जानकारी आपको दी जाएगी। इसके साथ आपको यह भी बताया जाएगा कि बारहवीं किस्त के जो दो हज़ार रुपये हैं किन किसानों को मिल पाएंगे और कब तक आपके बैंक खाते में बारहवीं किस्त की धनराशि ट्रांसफ़र सरकार द्वारा की जा सकती है। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में भारी गड़बड़ी देखने को मिली है। यह कई अपात्र किसानों ने योजना का लाभ ले रहे थे। अब प्रशासन इनसे वसूल की तैयारी कर रहा है। धमतरी जिले में दोस्तों, जी हाँ दोस्तों, यह धमतरी जिले की खबर है। आपको आगे बताया जाएगा कि इन किसानों से कितनी वसूल की जाएगी। एक हज़ार चार सौ बावन ऐसे किसान हैं। इसके अलावा अब तक तीन हज़ार सात सौ छियासी किसानों को अपात्र कर दिया गया है। इनसे पाँच करोड़ ग्यारह लाख बयासी हज़ार रुपये वसूले जाएंगे। प्रशासन इनकी सूची भी तैयार कर रहा है। कृषि विभाग ने उप संचालक ने बताया कि pm kisan samman nidhi के लिए जिले में अब तक पिचानवे हज़ार सात सौ दो किसानों का पंजीकरण किया गया है। इनमें से उनासी हज़ार आठ सौ चौदह किसानों का ई के वाई सी का कार्य पूरा हो चुका है। इसके अलावा अभी तक दो हज़ार तीन सौ चौंतीस ऐसे किसान हैं जो कि ज़िले में निवास नहीं करते हैं और जांच के दौरान उनकी कोई भी ज़मीन नहीं पाई गई है। ऐसे किसान जो योजना का लाभ ले रहे थे उन्हें अपात्र सूची में रखा गया है। उन्होंने बताया कि एक हज़ार चार सौ बावन ऐसे किसान हैं जो इनकम टैक्स जमा करते हैं। इन किसानों से एक करोड़ चालीस लाख अट्ठासी हज़ार रुपये वसूले जाएंगे। कुल मिलाकर तीन हज़ार सात सौ छियासी किसानों को अपात्र कर दिया गया है।
जिनसे पाँच करोड़ ग्यारह लाख बयासी हज़ार रुपये वसूलने हैं। बताया गया है कि पैंसठ किसान से दोस्तों पैंसठ किसानों से पाँच लाख साठ हज़ार रुपये वसूले की जा चुकी है। उन्हें पात्र किसानों की सूची तैयार की जा रही है, इनसे वसूली की जाएंगी। यानी कि जो अपात्र है, अपात्र किसानों की जो वस यानी कि सूची है वह तैयार की जा रही है। सूची के हिसाब से ही इनकी जो पैसा बैठता है एक किसानों पर, उस कुल मिलाकर दोस्तों इतना पैसा है और उनसे यहाँ पर ये पैसे वसूले की जाएंगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि किसानों को आर्थिक सहायता पहुंचाने के लिए उद्देश्य से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की केंद्र सरकार द्वारा चलाई गई प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना चलाई जा रही है दोस्तों, जिनमें किसानों को साल में छः हज़ार रुपये तीन किस्तों के माध्यम से सीधे किसानों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र किए जाते हैं। छोटे किसानों के लिए यह राशि उनकी आर्थिक सहायता में काफ़ी ज़्यादा सहायता करती है, उनकी आर्थिक मदद करती है। अब तक इसके तहत किसानों को केंद्र सरकार की तरफ से इलेवेंथ इंस्टॉलमेंट यानी कि जो ग्यारहवीं किस्त है, ग्यारहवीं किस्त के दो हज़ार रुपये किसानों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर दिए गए हैं। लेकिन अब जिन किसानों को बारहवीं किस्त, यानी माफ़ कीजिएगा दोस्तों, जिन किसानों को ग्यारहवीं किस्त के दो हज़ार रुपये मिल चुके हैं, अब उन किसानों को अपनी अगली किस्त यानी कि बारहवीं किस्त का इंतज़ार बेसब्री से बना हुआ है। वैसे तो इस योजना के अंतर्गत किसानों की जो किस्त है वह अगस्त से लेकर नवंबर के बीच में सरकार कभी भी ट्रांसफ़र कर सकती है, लेकिन मीडिया रिपोर्ट से मिली जानकारी के अनुसार आपको बताया जा रहा है कि जो 12th installment है, बारहवीं किस्त है, वह सितंबर महीने के अंतिम सप्ताह या फिर अक्टूबर महीने के पहले सप्ताह में ही बारहवीं किस्त के दो हज़ार रुपये किसानों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र सरकार कर सकती है। सरकार द्वारा अभी इसकी कोई तारीख निर्धारित नहीं की गई है, ये नहीं बताया गया है कि हम इस तारीख में किए जाएंगे। अब दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बारहवीं किस्त के दो हज़ार रुपये का जो लाभ है वह किन किसानों को मिल पाएगा। दोस्तों समय रहते हुए जिन किसानों ने ई के वाई सी का कार्य पूरा करा लिया है, दोस्तों यदि आप भी इस योजना का लाभ ले रहे हैं तो आपको ई के वाई सी कराना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, सरकार ने अनिवार्य किया हुआ है। यदि आप pm kisan पोर्टल से कराना चाहते हैं तो आप ओ टी पी के माध्यम से करा सकते हैं, और यदि सी एस सी सेंटर पर जाकर आप कराना चाहते हैं तो आप बायोमेट्रिक तरीके से अपना ई के वाई सी अभी भी करा सकते हैं। ये आपको कराना ही होगा यदि आप लाभ लेना चाहते हैं, भविष्य में भी आप चाहते हैं कि भविष्य में भी हमें इसका लाभ मिलता रहे तो आपको कराना होगा। इसके बाद दोस्तों आपको बताते हैं जिनके आवेदन फार्म में कोई भी गलतियां ना हो रही हो, जैसे कि आपके नाम में, स्पेलिंग्स में, मात्राओं में जो आपका स्टेटस है वह दोस्तों एक्टिव होना चाहिए।
जिसका इनएक्टिव है उनको लाभ नहीं मिलेगा। और दोस्तों यहाँ पर जो पेमेंट मोड है, पेमेंट, जी हाँ दोस्तों, जो पेमेंट मोड है वह आपका आधार होना चाहिए। यदि किसी का अकाउंट है उसको भी लाभ नहीं मिल पाएगा। जी हाँ दोस्तों, ये सभी चीज़ें आपकी सही होनी चाहिए, तभी आपके बैंक खाते में ये किस्त मिल सकती है। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर जांच में आपको ये भी देखना है जो आपका अकाउंट नंबर है वह वैलिड होना चाहिए। यदि किसी का इनवैलिड है तो उनके बैंक खाते में भी यह 12वीं किस्त का लाभ जो है नहीं मिल पाएगा, पहुंच नहीं पाएगा और जो 13वीं किस्त मिल पाएगी उसका लाभ भी नहीं मिल पाएगा। सरकार द्वारा 12वीं किस्त को ट्रांसफ़र करने से पहले ये सभी जानकारी आपको एक बार अच्छे से जांच कर लेनी होगी। यदि गलती पाई जाती है तो आपको करेक्शन करा लेना होगा, संशोधन करा लेना होगा। यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। और यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी थोड़ी सी पसंद आई है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।